नमस्कार ये आकाश वानिक पटना है अब आपविशेक दास से प्रादेशुक समाचार सुनिए महागटबंधन ने पटना साहिव, शिभर और मधवनी से उमिदबारों के नामों की खोशना की, पटना साहिव से शत्रोग्न सिन्ना होंगे कॉंग्रेस के उमिदबार मैट्रिक का परिक्षा परिनाम जारी, 80.73 प्रतिशत छात्र सफल, सिमुलतला आवासिय विद्याले के सावन राज भारती बने टौपर और उत्तर तथा पुर्वी बिहार के अधिकांस रिसों में बारिस और ओला ब्रिस्टी से फसलों को व्यापत नुकसान लोग सभा चुनौके चौथे चरण के लिए आज 11 नामांकन परचे दाखिल किये गए बेगुसराय संसद्य च्छत्र से एंडिये की ओर से भाजपा की गिरीराज सिंग ने अपना नामांकन परचा दाखिल किया वहीं दर्भंगा से 3, उजियारपूर से 5, समस्तिपूर और मुंगेर से एक-एक लोगों ने स्वतंत्र उमिदवार के रूप में नामांकन पत्र भरा है चौथे चरण के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की अंतिम्ति थी 9 अप्रेल निर्धारित है 10 अप्रेल को नावांकन पत्रों की जाच की जाएगी, वहीं प्रत्याशी 12 अप्रेल तक नाम वापस ले सकते हैं इन संसदिय च्छत्रों में 39 अप्रेल को मद्दान होना है महा गटबंधन ने पटना साहिब शिभर और मध्वनी से उमिद्वारों के नामों की खोशना कर दी है कॉंग्रस ने पटना साहिब से शत्रुपन सिन्धा को अपना उमिद्वार बनाया है नई दिल्ले में कॉंग्रस महासाचिप केसी वेनो गोपाल ने आज उनी पार्टी की सदस्यता दिलाई इस बार भाजपाने पटना साहिब से खानून मंत्री रवशंकर प्रसाद को टिकट दिया है वहीं राज़त ने शिभर लोकसवा चत्र से सयद फैसल अली को अपना उमिद्वार घोशित किया है विकास शशील इंसान पार्टी ने मधवनी लोकसवा सीट से बद्री कुमार पुर्वे को उमिद्वार बनाया है पहले और दूसरे चरण के लोकसवा चुनाव के लिए प्रचार जोरों पर है इस सिलसिले में आज भाज़पा के वरिष्ट नेता राजनात सिंग ने जमुई में लोजपा प्रत्याशी चिराग पासवान के बक्ष में एक चुनावी सभा को संबोधित किया सुरी सिंग ने कहा कि पिछले पांच वर्सों के दोरान प्रधान मंतरी नरंदर मोदी के नित्रितों में देश की वैस्विक अस्तर पर साख बढ़ी है उन्होंने कहा कि कमजोर और पिछले वर्गों के लिए कई कल्यानकारी योजनाव की शुरुआत की गई जिससे उन्हें समाज की मुख्यधारा में लाया जा सके उन्होंने महागटबंधन में शामिल दलों पर निशाना साथते हुए कहा कि यह गटबंधन अपने अस्तितों को बचाने के लिए क्या गया है वहीं जद्यू के राष्ट्री अध्याच्च नितीश कुमार ने गया के फातेपूर में एंडिये प्रत्याशी विजय कुमार के समर्थन में आयोजित चुनावी सभा में केंदर सरकार की उप्लब्धों की चर्चा करते हुए कहा कि विकास के लिए एक बार फिर एंडिये सरकार की जरुवत है। इधर राज़त के वरिष्ट नेता मनुद्जा ने शेकपुरा में महागट बंधन प्रत्याशी बिवा देवी के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित किया। मधेपुरा में राज़त उमिद्बार शरद यादम ने जनसंपर्ग अभियान चला कर लोगों से समर्थन की अपील की। भाज़पा के वरिष्ट नेता सुशिल कुमार मोदी और प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राय ने बेगुसराय में पार्टी उमिद्बार गिरी राज सिंह के समर्थन में चुनाव प्रचार किया। रालोसपा के पुर्व कारिकार अध्यक्ष नागमनी और उनकी पतनी सुचित्रा सिंहा आजज़द्यों में शामिल हो गई। पतना में आयोजित मिलन समारों में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ट नारायन सिंह ने दोनों को पार्टी के प्रात्मिक सदसेता दिलाई। भाजपा के विधान पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष जीतन राम मांजी ने घोशना पत्र जारी करते हुए कहा कि भूमी सुधार को लागू करना, जनसंख्या के आधार पर आरक्षन और न्याइक बहाली में आरक्षन उनके पार्टी के प्रमुक मुद्दे हैं। जमुई संसद्य निर्वाचन छेतर में 11 अप्रेल को होने वाले चुनों को लेकर घमासान तेज है। हमारे समवादाता की क्राउंड रिपोर्ट। जमुई लोग सभाच छेतर में मुख मुकाबला लोग जमसद्य पार्टी के चिराग पाश्वान और रास्टी लोग समता पार्टी के भुदेव चौधरी के बीच होने के आसार हैं। जमुई लोग सभाच छेतर में सुरक्षा के कड़े प्रबंद किये गये हैं। प्रदेश भर में आज चलाए गए अभियान के दौरान 12 हथियार, 55 कार्टूस और 4 बम बरामत के गए। गया संसद्य निरवाचन छितर में 11 अप्रेल को होने वाली मद्दान के लिए जोनल और सेक्टर अधिकारियों को आज प्रसिक्षन दिया गया। प्रादेशिक समाचार आपाका श्वानी पटना से सुन रहे हैं। बिहार विद्याले पडिक्षा समीती ने मैट्रिक का पडिक्षा परिणाम जारी कर दिया है। इस बार 80.73% को सफलता मिली है। पिछले साल की तुल्ना में 11.84% अधिक चात्रों को सफलता मिली है। बोड अध्यक्ष आनंद किशोर ने बदाया कि इस बार परिक्षा समापती के रिकॉर्ड 37 दिनों की भीतर पडिनाम जारी किया गया। सिमुलतला आव़ास्य विद्याले के चात्र सावन राज भारती ने 97.85 दो तीन प्रतिशत अंकों के साथ पहला अस्थान प्राप्त किया है। वही 96.6 प्रतिशत अंकों के साथ इसी विद्याले के छातर रौविन राज दूसरे और 96.2 प्रतिशत अंकों के साथ प्रयांसु राज तीसरे अस्थान पर रहे। स्री किशोर ने बताया कि टॉप 10 में 18.6 शातर शामिल हैं जिन में 16.6 आवासी विद्याले के हैं। बोड अध्यक्ष ने बताया कि जो शातर अपने परिणाम से संतुष्ट नहीं हैं वे 9-18 अप्रेल के बीच कॉप्यों की पुनरजाच के लिए आवेदन कर सकते हैं। वही 11-16 अप्रेल के बीच कमपार्टमेंटल परिख्षा के लिए आवेदन लिये जाएंगे। मई महिने के अंत में कमपार्टमेंटल परिख्षा का आयोजन किया जाएगा और जून महिने में परिणाम जारी कर दिये जाएंगे। प्रदेश के कई हिसों में आज सुभा से बारिश के कारण खेतों में लगी गेहूं मक्के और सरसों की फसल को व्यापक नुकसान हुआ है। वहीं दूसरी तरफ पटना, गया, जहानाबाद, भोजपूर, और अंगाबाद, नवादा और कैमूर समेथ दक्षनी बिहार के कई हिस्सों में सुवा से ही आसमान में बादल चाये हुए हैं और तेज हवा चल रही है। मौसम विभाग ने अगले 24 खंटों के दारान कई अस्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश की संभाबना जताई है। विभाग ने कहा है कि काल वैशाखी के प्रभाव से प्रदेश में मौसम के रुख में बराबर बदलाव आ रहा है। प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में सरक हाथसों में तीन बच्चे समें 14 लोगों की मौत हो गई और 10 से अधिक खायल हो गए। पस्ष्विम चंपारन जिले के रामनगर थाना चित्र के रामनगर लौडिया मुख्यपत पर बरगजवा चौक के पास पिक अप बैन और ट्रक के बीच हुई तक्कर में 8 लोगों की मौत हो गई और 10 अन्य खायल हो गई। जिला प्रसासन ने मिर्टकों के निकटतम आश्रितों को 4-4 लाख रुपे सहायता राशी देने की घोशना की है। पुर्वी चंपारन जिले के रक्सॉल बॉर्डर पर स्सपी के जवानों ने 1 करोर रुपे मुल्ली के चरस के साथ एक तसकर को गिरफतार किया है। नालंदा जिले के दीपनगर ठानच्चतर के नदियोना से पुलिस ने 50,000 रुपे के इनामी अप्राधी वेद प्रकाश को हत्यारों के साथ गिरफतार किया है। अर्वल जिले के किंजर ठानच्चतर के पुरेनिया गौव में पुलिस ने छापे मारी कर एक अवयध मीनिगन सैक्ट्रिक आउद बेधन किया। मौके से एक व्यक्ति को गिरफतार किया गया है। सिमुलतला आवासी विद्याले के सावन राजभारती बने टौपर। और उत्तर तथा पुर्वी विहार के अधिकांस रिसों में बारिस और ओला ब्रिस्टी से फसनों को व्यापक नुक्सान। इसके साथ ही आका स्वानि पटना से प्रसारित प्रादेशिक समाचार का ये अंक्स समाप्त हुआ। झाले के साथ हैं and Maharashtra, while the Congress President Rahul Gandhi held three rallies in Uttarakhand. Addressing an election rally in Hathod village near Balor, district of Chhattisgarh this afternoon, Mr. Modi said the picture of intentions and policy is clear in the mind of the people of this country. He said Congress and its allies are fighting elections to create a helpless government, while the BJP is doing it to form a strong government. Mr. Modi said Congress and its coalition partners are fighting to give a free hand to terrorists and separatists, while BJP is fighting elections to get them punished. Addressing a public meeting at Sundargad in Odisha, Mr. Modi said a strong government was the need of the hour to ensure a stable country. He said the ruling BJD government in the state obstructed the implementation of financial assistance to farmers and free treatment to the poor under the Ayushman Bharat scheme. The Prime Minister said NDA government believes in Sabka Saat, Sabka Vikas, holding a public meeting at Sonpur. He said the NDA government has given free LPG connections to women and free electricity connections to the needy. Congress President Rahul Gandhi has said if voted to power at the center, Congress government will give 72,000 rupees per year to 20% poor families, having income of less than 12,000 rupees. He was addressing an election rally in support of party candidate Manish Khanduri from Garhwal in Srinagar in Uttarakhand today. Giving the slogan of Garhibi Parwar Bahattar Hazar, Mr. Gandhi said his first target will be to do surgical strike on poverty. He said the BJP government is working on the direction of capitalists. He said on coming to power, Congress government will give the status of martyrs to those paramilitary forces personnel who laid down their lives in the defense of India. Mr. Gandhi also addressed rallies at Almora and Haridwar in Uttarakhand. The BJP has released another list of 24 candidates for the Lok Sabha elections. The list contains the names of eight candidates for Haryana, four candidates each for Rajasthan and Uttar Pradesh, three each for Jharkhand and Madhya Pradesh, and one each for Odisha and West Bengal. Prominent among those who have been given tickets are Union Ministers Rao and Drajeet Singh from Gurgaon and Krishanpal Gurjar from Faridabad in Haryana, while Vivek Sejwalkar from Gwalaya and Nathan Shah from Chindwara have been named in Madhya Pradesh. The BJP has also announced the names of two candidates for Assembly polls in Odisha and by-post to Chindwara Assembly Seat in Madhya Pradesh and Neghasaan Assembly Seat in Uttar Pradesh. The Congress has released another list of five candidates for Lok Sabha elections. The party has fielded Chaturgan Sinha from Patna Saheb constituency in Bihar. The BJP MP and actor-turned-politician had joined the Congress earlier today. The party has announced the candidature of Ramlal Thakur from Himachal Pradesh's Hamirpur seat. In Punjab, Jasbir Singh Gill has been fielded from Khadur Sahib, Dr. Ramar Singh from Fatehgarh Sahib and Mohamad Sadiq from Fareed Khod in Punjab. UPA chairperson Sonia Gandhi today said people are being taught a new definition of patriotism and those not accepting diversity are being called patriots. Addressing people's agenda, Jan Sarokar 2019 in Delhi, the senior Congress leader alleged that the NDA government is not ready to respect dissent. She also alleged that the BJP-led government was not ready to fulfill its duty of enforcing rule of law in the country. In Dramo and Kashmir 2, unidentified terrorists were killed in a brief encounter with the joint team of security forces in Iman Sahib area of Shrupian district. Late this afternoon, security sources said that exchange of gunfire between terrorist and joint forces occurred at Pargoji Orchards in the area following launch of coordinate search operation. In women's hockey, India thrashed hosts Malaysia 5-0 in the second game of the five-match series in Kuala Lumpur today. The third match will be played on Monday. Indian women's team defeated Nepal 3-1 in their second round two match in the AFC Olympic Football Tournament. Qualifiers in Mandalay, Myanmar today. In IPL cricket, Chennai Super Kings defeated Kings 11 Punjab by 22 runs in Chennai this evening. And with that, we end this News Bulletin. in the light of our society, to keep hearing from the translator as well in the state. stage of history happening in Pin And that second one of the West